Intensive, extensive और intensive रीडिंग। और हमारा जो मेन टॉपिक है, ये शो करवा दें यार इसको पेज को। जो हमारा जो मेन टॉपिक है वो है intensive रीडिंग क्या होती है। शाबाश, आपने कोई मालूमात है आपको intensive रीडिंग की? हाँ जी। <clears throat> अच्छा, intensive and extensive are the major types of reading. As their name suggests, the basic difference between both these types of reading is the intention of the reader. Following are the points about the different difference between intensive reading और extensive reading. और नीचे कुछ पॉइंट्स दिए हैं, ये मेजर टाइप्स हैं रीडिंग की, पढ़ना कैसे है, और इसमें ये चीज़ें बताई जाती हैं कि हमें कोई भी चीज़ पढ़नी है तो कैसे पढ़नी है और क्या मतलब होता है हमारा पढ़ने का, और अगर टाइम के हिसाब से कैसे मैनेज करें, हम रीडिंग extensive रीडिंग की तरफ जाएंगे या extensive रीडिंग की तरफ जाएंगे। <coughs> तो आपको टाइम के मुताबिक ये इसको पढ़ने से आपको काफ़ी समझ आ जाएगी कि हमने रीडिंग करनी कैसे है। ठीक हो गया। अच्छा, नंबर एक है भाई extensive रीडिंग का वो टॉपिक हम पहले देखते हैं। पहला जो है उसमें वो कहता है कहता है extensive reading is considered as being reading rapidly. Extensive reading है, इसको समझा जाता है कि ये तेज़ी से पढ़ना होता है, तेज़ तेज़ पढ़ना होता है। The reader read books after books, जिसमें जो पढ़ने वाला है किताबों किताबें ही किताबें पढ़ता जाता है। Its attention is paid to the meaning of the text itself. इसकी जो तवज्जो होती है वो टेक्स्ट की मतलब पे होती है, not the language. वो ज़ुबानदानी को उसने कोई नहीं समझना होता कि ज़ुबानदानी से मुराद ग्रामर श्रामर के लिहाज से ये फ़िक्रा ठीक है गलत है, ये लफ्ज़ आगे आना था पीछे आना था, यानी लैंग्वेज से उसका कोई ताल्लुक नहीं, वो टेक्स्ट को पढ़ता जाता है कि क्या मतलब है वो निकालता जाता है। अब इसके मुतबादिल जो है उसने दिया है intensive रीडिंग। इसी टॉपिक इसी जो है स्टेटमेंट के ऊपर उसके मुकाबले में intensive रीडिंग देखते हैं। Intensive का मानी होता है गहराई में जाके पढ़ना।
शिद्दत से पढ़ना। Intensive reading means इसका मतलब है the readers take a text reader text को लेता है study it line by line इसकी एक एक लाइन पढ़ता है। Refer at every moment to the dictionary dictionary बताती है about the grammar of the text itself और टेक्स्ट की ग्रामर का भी बताया जा रहा होता है कि ये ग्रामेटिकली लिहाज से ठीक है ये लाइन। हमने यानी सिर्फ मतलब भी निकाल लेना है और उसके साथ साथ उसकी ग्रामर भी देखनी होती है, उसके स्पेलिंग भी देखने होते हैं, उसका टेंस वाइज भी देखनी होती है, वो intensive रीडिंग होती है। नंबर टू, दूसरा पॉइंट है <laughs> the purpose of intensive reading is for pleasure and information. जो मकसद है intensive read extensive reading का जो मकसद होता है वो खुशी हासिल करना और मालूमात लेना है, बस प्लेजर एंड इंफॉर्मेशन लेना होता है। जबकि intensive रीडिंग में the purpose of intensive reading is getting literal meaning of the text. वहाँ जो मकसद होता है intensive रीडिंग का इसके मुकाबले में, इस स्टेटमेंट के मुकाबले में, is getting literal meaning. Literal meaning कहते हैं लफ्ज़ लफ्ज़ का मानी निकालना ऑफ the text, text के एक एक लफ्ज़ का मानी निकालना होता है। उधर सिर्फ खुशी और इंफॉर्मेशन लेना है और इधर एक एक लफ्ज़ का मानी निकालना है। नंबर थ्री, तीसरे पे आ जाएं। तीसरे में वो कहता है readers are more concerned with meaning of the text than the meaning of individual words or sentences. Number three, जो रीडर है, पढ़ने वाला या पढ़ने वाले, are more concern, इनका ताल्लुक ज़्यादा होता है with the meaning of the text, text के मतलब से, मानी से, than the meaning of individual words. एक एक लफ्ज़ के मानी को देखना नहीं होता, are the sentences या एक एक सेंटेंस के मानी को देखना नहीं होता। ओवरऑल जो टेक्स्ट है उसका क्या मानी है, ये क्या मतलब है, ओवरऑल मजमून का क्या मतलब है, डेमोक्रेसी के ऊपर है या आमरियत के ऊपर है, बस वो देखना होता है और उसको बस मालूमात लेके आगे जाना होता है। इधर इसके मुतबादिल जो इसी फ़िक्रे का है, intensive रीडिंग देखते हैं, उसमें वो कहना चाह रहा है <laughs> the readers are also concerned with meaning of individual words. वहाँ पर पढ़ने वाले का जो मतलब होता है वो एक एक लफ्ज़ के मानी से होता है और सेंटेंसेस और एक एक सेंटेंस से होता है।
ये समझ आ रही है बच्चों? अच्छा अच्छा चौथा पॉइंट देखें, थोड़ा बहुत वो आप क्वेश्चन ही ना कर रहे थे। अच्छा चौथा है reading of novels, magazines, newspapers etc are the example of extensive reading. जब हम पढ़ते हैं नावल वगैरह, मैगजीन, न्यूज़पेपर्स, ये extensive रीडिंग की मिसालें हैं। इनको जब पढ़ा जाता है तो <coughs> वो मिसालें हैं extensive रीडिंग की। वहाँ नावल को आपने जल्दी जल्दी पढ़ना होता है, उसके एक एक लफ्ज़ के पीछे नहीं जाना होता। जबकि reading of text books is the example of intensive reading. Text books को पढ़ना, <clears throat> कोई भी कलाम किसी बंदे का मुकाला पढ़ना, इसको टेक्स्ट बुक्स कहा जाता है, तो इसका ताल्लुक intensive रीडिंग से होता है। किधर चला गया रीडिंग टेक्स्ट बुक, एक मिनट, हाँ जी, अच्छा, उसके बाद अगला पॉइंट है, ये आगे गया भी हो गया यार। हाँ, नंबर <clears throat> चार के बाद है पांचवा। पांचवा देखें आप लोग, चार के बाद पांच, पांच में कहता है general silent reading, generally silent reading becomes the example of extensive reading. आमतौर पे खामोशी से पढ़ना ये extensive रीडिंग की एक मिसाल है, खामोशी से पढ़ना। उधर वो कहता है खामोशी से पढ़ने के मुकाबले में वो कहता है जनरली ऑरल रीडिंग यानी जुबानी बुलंद आवाज से पढ़ना becomes the example of extensive reading. ये एक extensive रीडिंग की एक मिसाल है। अच्छा, छठा है extensive reading is of the large quantities. Extensive reading में आपने ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना होता है, लार्ज क्वांटिटीज ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना होता है, ऑफ the material, मवाद, ज़्यादा से ज़्यादा मवाद की मिकदार को, बड़ी मिकदार को पढ़ना होता है, लॉन्ग टेक्स्ट और लंबी टेक्स्ट को पढ़ना होता है। Because reading is individual individualized, because reading is individualized, यहाँ पर जो हर बंदे की अपनी मर्ज़ी के मुताबिक पढ़ना होता है। Student choose the books by themselves. अब यहाँ पर extensive रीडिंग में तुलबा ने अपनी मर्ज़ी से किताबें उठानी होती हैं, what they want to read, जो वो पढ़ना चाहते होते हैं।
तो इसका अपनी मर्ज़ी से पढ़ना, एक बंदा पढ़े, जितना ज़्यादा ज़्यादा पढ़ रहा है, दूसरे ने कम पढ़ना होता है। जबकि हम intensive रीडिंग में सबने मुश्तरका पढ़ना होता है और एक ही चीज़ के पीछे पढ़ना होता है। नंबर छः, extensive रीडिंग इसका देखते हैं। उसमें वो कहता है intensive reading is usually a classroom oriented activity. ये क्लासरूम पर जो मबनी एक सरगर्मी होती है, in which students focus on the linguistic, जहाँ पर तुलबा ने लिंग्विस्टिक पर फोकस करना होता है। लिंग्विस्टिक कहते हैं study of scientific study of the language, यानी एक एक फिक्रे के ऊपर उसकी जो स्टडी करनी है साइंटिफिकली, ग्रामेटिकली, वो लिंग्विस्टिक कहला। लिंग्विस्टिक का मानी होता है scientific study of the language. किसी भी लैंग्वेज की साइंटिफिक तरीके से स्टडी की जाती है, वो एक एक वर्ड को पीछे जाया जाता है, तो अपनी मर्जी से नहीं होता है। और क्लास ओरिएंटेड एक्टिविटी कहलाती है, यानी पूरी क्लास एक किताब पढ़ रही है और टीचर भी एक ही चीज़ को पढ़ रहा होता है। तो क्लास ओरिएंटेड जो एक्टिविटी होती है उसमें बहुत सारे लोग एक ही चीज़ को, एक एक लफ्ज़ को देख रहे होते हैं और उसका मतलब है or semantic details of the passage. Semantic detail, semantic कहते हैं मानी को समझना है, एक वर्ड के, सिंगल वर्ड के मानी को समझना, वो semantic details of the passage. Passage की एक एक लफ्ज़ के मानी और ये कहाँ से बना, किधर से आया, फिर यहाँ क्या मानी दे रहा है, और ये ग्रामेटिकली लिहाज से ठीक है, अगले पिछले के लिहाज से स्पेलिंग इसके ठीक हैं, सही चुना गया है, लफ्ज़ चुना गया है तो क्यों चुना गया है, तो ये एक एक लफ्ज़, इसको semantic detail of the passage कहा जाता है। Intensive reading calls students attention to grammatical forms. Intensive reading के अंदर तुलबा को की तवज्जो खींची जाती है to the grammatical forms, grammar की शक्ल पर, डिस्कोर्स मार्कर्स पर खींची जाती है, अदर सरफेस स्ट्रक्चर, दूसरी सतही बनावट पर, स्ट्रक्चर डिटेल्स पर, for the purpose of understanding the literal meaning, ताकि बच्चे को लिटरल मीनिंग यानी एक एक लफ्ज़ के मानी की समझ आ जाए। क्या इसी लाइन को दोबारा देखते हैं। Intensive reading call students attention, तवज्जो को, तुलबा की तवज्जो को लिया जाता है टू the grammatical forms, कि ग्रामेटिकल फॉर्म क्या है। डिस्कोर्स मार्कर, डिस्कोर्स मार्कर कहते हैं लफ्ज़ से जब चीज़ बढ़ जाती है एक फिक्रे की तरफ, फिक्रे फिर कैसे जुड़कर एक पैराग्राफ बनाते हैं, पैराग्राफ मिलकर एक मजमून को कैसे गढ़ा जाता है, इसको कहते हैं डिस्कोर्स।
डिस्कोर्स मार्कर मार्कर कहते हैं निशान। डिस्कोर्स मार्कर कहते हैं कि एक एक जुमला कैसे जोड़ा गया और जुमले से फिर कैसे पैरा बना, पैरे आपस में जोड़कर पूरे के पूरे मजमून को कैसे तरतीब दे रहे हैं। तो <coughs> इसको कहते हैं डिस्कोर्स मार्कर की तरफ खींची जाती है बच्चों की तवज्जो। अदर सरफेस स्ट्रक्चर या दूसरी सतही स्ट्रक्चर क्या है, तफसीलात क्या हैं, सतही बनावट की तफसीलात क्या हैं, for the purpose of understanding the literary meaning है। जी जी बच्चे क्यों नहीं मिल रहा? ये वही पेज ही है, ये intensive वाली साइड पे चले जाए ना, किधर है वो पिक्चर सामने करो। ये जो पॉइंट छठा इधर extensive है तो उसी उसी की बेस पे जो है ना intensive reading को तरतीब दिया गया है। ये बच्चे मैं यही पढ़ रहा हूँ, ये जो सामने बड़ी सी टेक्स्ट निकाल रहे हैं इसको पढ़ रहा हूँ। इधर से छठा इधर वाला पॉइंट पढ़ा था और ये मैं अब पढ़ रहा हूँ ये वाला सामने, ये जो बड़ी सी टेक्स्ट है, बड़ा खाना नजर आ रहा है, ये नहीं मिला आपको? अब दोबारा पढ़ूं इसको या आ गई समझ? हैं बच्चे आ गई तो ठीक है, वरना दोबारा पढ़ देता हूँ। चलो आखिरी जो लाइन है ना बड़ा आ गई है समझ, चलो शाबाश, ये भी अच्छी बात। अच्छा ये अच्छा अच्छा चलो ये भी अच्छी बात है। अच्छा उसके बाद है सेवन पॉइंट है, सेवन पॉइंट <laughs> सेवन पॉइंट ये सामने फिर क्यों नहीं नजर आ रहा? अच्छा सातवां पॉइंट है extensive reading means to read a lot of matter. Extensive reading के अंदर इसका मतलब होता है कि आपने ज़्यादा से ज़्यादा मवाद को पढ़ना है। उसी के मुतबादल ज़्यादा मवाद के बारे में और जो intensive reading में क्या कहता है, intensive reading means that to read some matter. आपने थोड़ा सा मवाद पढ़ना है वेरी थारोली, लेकिन उसको बड़ी तफसील से पढ़ना है, डीपली और गहराई में जाकर पढ़ना है। Extensive reading में हमने देखा कि मवाद को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है, लेकिन intensive reading के अंदर थोड़ा सा मवाद पढ़ना है लेकिन उसको तफसील से और गहराई में जाकर पढ़ना है। नंबर आठ, उसमें वो कहता है extensive reading means reading different books of similar ideas. Extensive reading का यहाँ मतलब है, वो कहता है रीडिंग डिफरेंट बुक्स, कई किताबें पढ़नी हैं और सिमिलर आइडिया, लेकिन एक आइडिया को लेकर कई किताबें पढ़नी होती हैं। आइडिया एक हो लेकिन बहुत सी किताबें पढ़नी होती हैं, ये extensive रीडिंग है। इसके मुतबादल जो हम देखते हैं intensive रीडिंग का इसी टॉपिक के ऊपर क्या कहना है। Intensive reading means reading single book. Intensive reading का मतलब है कि एक ही किताब पढ़नी है ओवर एंड ओवर और उसको बार बार पढ़ना है to get its literal meaning, ताकि एक एक लफ्ज़ के मानी की समझ आ जाए। तो ये था भाई टॉपिक आपका intensive रीडिंग को समझाना है, लेकिन थ्रू extensive रीडिंग मैंने इसको समझाया है ताकि आपको intensive रीडिंग की समझ आ जाए। और extensive पर्पस क्या है, ताकि अब आप जजमेंट कर सकें कि हमने हम कौन सी चीज़ें पढ़ रहे हैं और अगर हमने ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है, टाइम थोड़ा है, extensive रीडिंग क्या होती है, intensive क्या होती है, और कोई भी टेक्स्ट जो आप पढ़ने जा रहे हैं आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि हमने क्या करना है और इसको किस तरीके से पढ़ना है, इंटेंसिवली पढ़ना है या इंटेंसिवली पढ़ना है। तो नावल पढ़ने जा रहे हैं तो हमने कैसे पढ़ना है और क्लास का कोई टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं तो उसको हमने कैसे पढ़ना है। तो जनरल मकसद तो इन चीज़ों का यही है कि आपको पता होना चाहिए कि हम कौन अब कौन सी चीज़ पढ़ने जा रहे हैं, आपको पता होना चाहिए कि intensive रीडिंग हम करनी है या extensive करनी है, intensive रीडिंग कैसे करनी है और extensive रीडिंग कैसे करनी है। That is the main purpose of this topic for you. ठीक है बच्चे। हाँ, ये कुछ बच्चे कह रहे हैं कि हमने ये टॉपिक पढ़ा हुआ है, तो ये तो अच्छी बात है।